आज हम बनाएंगे राजिस्तान की फैमस कट्ची हल्दे की सब्चे तो आएए फ्रेंट्स देखते हैं हमें कट्ची हल्दी की सब्ची बनाने के लिए किन किन चीजों की आवश्यक्ता होगी यहाँ पर मैं लिए रही हूँ 500 ग्राम कट्ची हल्दी यहाँ पर मैंने लिए हरे मतर जो बजन में 100 ग्राम है आप जाता भी ले सकते हैं यहाँ पर मैं तो टमाटर ले रही हूँ यहाँ पर मैंने मेडियम साइज के तीन प्याज लिए एक ठोड़ा अधर रख कर लूँगी यहाँ पर मैं लोँगी ले सुन की कर लिया कुछ 15-20 कर लिया ले सुन की और 100 ग्राम देशी की लिया है मैंने पास से चेहरी मेर्च लोँगी तो सबसे पहले मैंने इसको दूल के साफ कर लिया था तो हल्दी को छील लेंगे उपर से बिल्कुल इसी तरह हमें सारी हल्दी को छील लेना है उपर से तो मैंने सारी हल्दी को छील लिया यहां पर अब ग्रेटर से इसका कुद्दू कस कर लेंगे पर मैंने सारी हल्दी को छील कर लिया है अब यह सकॉन कर देंगे और एक कडाई रख देंगे उससे मैं डाल रही हूँ यहां पर गी जो भी लिया था न देसी ही गी को मैल्ट होने के बाद इसमें हल्दी डाल देंगे इसो कंट्यूनी चलाते रहना है वरना यह तले में चपकने लगती है मेडियम फ्लेम पर हल्दी को बून लेंगे और गी कम लगे तो और गी याड़ कर देंगे लगवक साथ से आठ मिल तक हल्दी को पका लिया है मैंने उसके बाद मैं इसमें प्यास एड़ कर देंगे इसे भी चलाते रहेंगे इसके बाद मैं इसमें लेसुन डाल देंगे बारी कोटी फी लेसुन इसमें लादेंगे अच्छी तरह अब इसमें अद्रक डाल देंगे अद्रक को मैंने कद्दू कस कर लिया था उसके बाद मैं एड़ कर दूंगे इसमें मतर मतर को भी मिला देंगे मतर दूंगे इसमें एक चमाज नमक और एक चमाज थनिया पाउडर झाले गज़िए झाले पाउड़ पाउड़ थनिया एक चमाज़ इसमें एक चमाज़ पाउड़ अब इसे थोड़ी देर और पकने देंगे अब इसे स्टेज बेस में डाल देंगे तो टमाटर जिनको मैंने बारिक काट लिया था अब इसे ठक के पकने देंगे अब वक्त तीन से चार मिनिट और पकाएंगे अब है हल्दी नगी चोड़ना स्टार्ट कर दिया है मैं डाल रहे हूं इसमें पन फोट जमच हींग दो चोटे जमच कश्मीरी लाल मिर्च एक चमच थनिया पाउडर सभी को मिला देंगे इसमें अधी चोड़ी चमच का ला नमक दाल देंगे इसे तेस्त बूत अच्छा आता है और आधी चोड़ी चमच गरम मसाला और कस्मीरी में ती डाल देंगे थोड़ी सी क्रेश करके सभी चीजों को मिला देंगे अविसमित दाल देंगे करकेंगे में अविसमित कर्केंगे 2-3 मिनिट और पकने देंगे इसे मैं टाल टेंगे इसमें हरा दनिया तो यह लेजिए विच्ची हल्दी की सब्जी बनकर वल्कुल तयार है आप भी बनाईए खाईए और अपने अनुवा पमार्शाद शेयर कीजिए अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू